हेलो एवरीवन, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दबाइए इस घंटे को एंड नेवर।
स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। हम class 10th में chapter2 कर रहे हैं polynomials का, आपकी Ncert बुक का। ठीक है, अभी तक हम लोगों ने क्या कर लिया है तो देखेंगे। हमने exercise 2.2 कंप्लीट करी, हमने डिवीज़न एल्गोरिथम कंप्लीट किया, ठीक है। इसके बाद हमने एग्जाम्पल 2, एग्जाम्पल 6 किया, 7 किया, 8 किया, 9 किया। ठीक है, अब हम जो करेंगे वो करेंगे exercise 2.3। ठीक है, exercise 2.3 का पहला क्वेश्चन करेंगे और देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या है। तो अब आप पहला क्वेश्चन देखोगे तो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखो क्वेश्चन में कि divide the polynomials P x by the polynomials g x and find the quotient and the remainder in each of the following. मतलब पी एक्स को किससे डिवाइड करना है, जी एक्स से, और आपको क्वेश्चन और रिमाइंडर निकालना है। कितना इजी क्वेश्चन है। आपको दे रखा है पी एक्स दे रखा है यहाँ पर और जी एक्स दे रखा है। इसके तीन पार्ट हैं इस पहले क्वेश्चन के, हम तीनों पार्ट सॉल्व करेंगे। तब देखो क्या दे रखा है उस चीज़ को लिख लेते हैं। इसके फर्स्ट पार्ट में आपको पी एक्स दे रखा था x cube minus three x square plus five x minus three, और आपको जी एक्स क्या दे रखा है, एक्स स्क्वायर माइनस टू। ठीक है, अब जी एक्स से डिवाइड करेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस टू से आप x cube minus three x square plus five x minus three को डिवाइड करेंगे। तो चलो कर लेते हैं डिवाइड। और जब डिवाइड करेंगे तो देखो यहाँ पर क्या दे रखा है, एक्स क्यूब, और यहाँ क्या दे रखा है, एक्स स्क्वायर। तो एक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो एक्स इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब माइनस, यहाँ पर क्या बचेगा, अब एक्स का मल्टीप्लाई माइनस के टू में होगा तो क्या आ जाएगा, माइनस का टू एक्स। तो एक्स की वैल्यू को एक्स की वैल्यू के नीचे लिखना है, क्यूब की वैल्यू को क्यूब के नीचे लिखना है। एक्स स्क्वायर नहीं दे रखा था तो उसको ऐसे ही लिखेंगे। अब साइन चेंज हो जाएँगे, यहाँ माइनस यहाँ प्लस, ये कैंसिल आउट हो गया, बता चुका हूँ एग्जाम्पल्स में भी। अब पहले एक्स स्क्वायर की वैल्यू को लिखेंगे माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, अब फाइव एक्स भी प्लस का और प्लस का टू एक्स क्या हो जाएगा, प्लस का सेवन एक्स और माइनस का थ्री। ठीक है, अब यहाँ किसका साइन है, माइनस का, तो पहले माइनस का साइन लगा दो। अब यहाँ थ्री एक्स स्क्वायर है और यहाँ क्या है, एक्स स्क्वायर, तो किससे मल्टीप्लाई कर दूँ क्या थ्री एक्स स्क्वायर आ जाए, थ्री से। तो अब इस माइनस के थ्री से इस पूरे में मल्टीप्लाई होगा, तो माइनस के थ्री का मल्टीप्लाई पहले एक्स स्क्वायर में करेंगे तो माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर, माइनस के थ्री का मल्टीप्लाई माइनस के टू में करेंगे तो प्लस का सिक्स।
अब देखो यहाँ प्लस का साइन या माइनस का साइन, ये कैंसिल आउट, ये क्या है सेवन एक्स और माइनस का थ्री और माइनस का सिक्स क्या हो जाएगा माइनस का नाइन। अब इसके आगे आप डिवाइड नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक्स स्क्वायर की है और यहाँ पर क्या एक्स की वैल्यू दे रखी है, ठीक है। और डिवीज़न एल्गोरिथम में मैंने बताया था कि जो रिमाइंडर होता है या तो वो ज़ीरो के इक्वल होता है या रिमाइंडर की जो डिग्री होती है वो जी एक्स की डिग्री से क्या होती है, लेसर देन होती है। यहाँ देखो ये एक लीनियर पॉलिनोमियल है और लीनियर पॉलिनोमियल में डिग्री क्या दे रखी है, एक्स की पावर कितनी है वन, तो यहाँ डिग्री है वन, और यहाँ एक्स की पावर टू है तो क्या हो गया, डिग्री क्या है टू। तो देखो इसकी डिग्री कम है और इसकी डिग्री ज़्यादा है। अब हमें तो क्वेश्चन में सिर्फ क्वेश्चन और रिमाइंडर निकालने को बोला था, तो क्वेश्चन क्या हो गया आपका एक्स माइनस थ्री और रिमाइंडर आपका क्या हो गया सेवन एक्स माइनस नाइन। इस तरीके से आपका क्वेश्चन क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट देखो क्या दे रखा है आपकी Ncert बुक में। पी एक्स की वैल्यू दे रखी है एक्स की power four minus three x square plus four x plus five और जी एक्स क्या दे रखा है x square plus one minus x, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लेते हैं, तो पी एक्स आपको क्या दे रखा है, पी एक्स आपको दे रखा है एक्स की power four minus three x square plus four x plus five और आपको जी एक्स जो है वो क्या दे रखा है, तो दे रखा है x square plus one minus x, ठीक है। अब मैंने आपको पहले ही बताया कि कोई भी जो भी हम एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन जो होता है वो हमें एक सीक्वेंस में रखना पड़ता है। पहले बड़ी पावर, उसके बाद छोटी पावर, उसके बाद छोटी पावर, उसके बाद कांस्टेंट टर्म। तो ये तो पी एक्स तो सही रखा है लेकिन जी एक्स नहीं रखा है, इसको सही करेंगे। पहले एक्स स्क्वायर, फिर माइनस का एक्स, फिर प्लस का वन, कांस्टेंट टर्म सबसे लास्ट में रखा जाता है, ओके। अब डिवाइड करो, x square minus x plus one से डिवाइड करना है, एक्स की power four minus three x square plus four x plus five. अब यहाँ पर क्या है, एक्स की पावर फोर है और यहाँ एक्स स्क्वायर है, तो एक्स की पावर टू से अगर यहाँ मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स की पावर फोर आ जाएगा। देखो एक्स की पावर फोर, एक्स स्क्वायर से यहाँ माइनस के एक्स में मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स क्यूब आ जाएगा, ठीक है। तो एक्स क्यूब की वैल्यू यहाँ कहीं नहीं दे रखी, तो आप क्या करोगे, जब एक्स स्क्वायर से यहाँ मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का एक्स क्यूब इसे ऐसे बाहर लिख देते हैं, ठीक है। फिर एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई वन में करोगे तो क्या आएगा, प्लस का एक्स स्क्वायर। देखो जो वैल्यू जिसकी होती है ना उसी के नीचे लिखनी चाहिए। यहाँ एक्स क्यूब की कोई वैल्यू नहीं दे रखी थी तो इसे ऐसे करके बाहर की तरफ लिखते हैं, क्योंकि एक्स क्यूब की कोई वैल्यू नहीं है ना, जैसे बाहर एक्स की पावर फोर को एक्स पावर फोर के नीचे, थ्री एक्स स्क्वायर को यहाँ एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू इसके नीचे, लेकिन एक्स क्यूब नहीं थी तो इस वैल्यू को बाहर रखा। अब यहाँ माइनस, यहाँ माइनस और यहाँ प्लस, तो ये तो कैंसिल आउट हो गया। अब देखो पहले एक्स क्यूब की वैल्यू, ठीक है ना, तो यहाँ पर अगर आप रखोगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, एक्स क्यूब प्लस का, इसके बाद माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर और माइनस का एक्स स्क्वायर, क्या हो जाएगा, अगर आप देखोगे माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पर माइनस का एक्स स्क्वायर तो क्या हो जाएगा माइनस का फोर एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स और प्लस का फाइव, ठीक है। अब यहाँ पर है एक्स क्यूब, तो पहले यहाँ इसके आगे प्लस का साइन है लगा लो। इसके बाद यहाँ एक्स क्यूब है और यहाँ एक्स स्क्वायर है, तो एक्स से मल्टीप्लाई करो, तो एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा एक्स क्यूब, एक्स का मल्टीप्लाई माइनस के एक्स में होगा तो माइनस का एक्स स्क्वायर और एक्स का मल्टीप्लाई वन में होगा तो प्लस का एक्स, यहाँ माइनस यहाँ प्लस यहाँ माइनस, ये कैंसिल आउट, माइनस के फोर एक्स स्क्वायर में से प्लस का एक्स स्क्वायर गया तो माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर, प्लस के फोर एक्स में से माइनस का एक्स गया प्लस का थ्री एक्स और प्लस का फाइव, ठीक है। अब यहाँ माइनस का साइन है, माइनस का साइन, थ्री एक्स स्क्वायर और यहाँ क्या है एक्स स्क्वायर, तो थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, तो माइनस के थ्री से इसमें मल्टीप्लाई करो तो माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर, माइनस के थ्री का मल्टीप्लाई माइनस के एक्स में होगा तो प्लस का थ्री एक्स, माइनस के थ्री एक्स का मल्टीप्लाई वन में होगा तो माइनस का three, plus minus plus cancel out, three x और यहाँ पर क्या बचा, ये माइनस का प्लस का थ्री एक्स और ये माइनस का थ्री एक्स, ये भी कैंसिल आउट, फाइव यहाँ प्लस का और थ्री प्लस का कितना बचा एट। तो इसका मतलब इस क्वेश्चन में क्वेश्चन क्या आ गया आपका x square plus x minus three, ये वाली वैल्यू क्वेश्चन होती है, और आर एक्स क्या हो गया, रिमाइंडर आपका क्या बचा एट। आ गया समझ में, ठीक है। इस तरीके से आपका सेकंड पार्ट भी क्या हो जाता है कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का थर्ड पार्ट, अब थर्ड पार्ट को देखो, थर्ड पार्ट क्या दे रखा है, तो इस तरीके से अगर आप देखोगे तो दे रखा है पी एक्स की वैल्यू क्या दे रखी है, एक्स की power four minus five x plus six, और जी एक्स क्या दे रखा है टू माइनस एक्स स्क्वायर। तो पहले लिख लेते हैं इसे, तो देखो यहाँ पर लिखेंगे पी एक्स क्या दे रखा है आपको, एक्स की power four minus five x plus six, और जी एक्स आपको क्या दे रखा है टू माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो मैंने कहा पहले सीक्वेंस में रख लेते हैं, देखो ये तो सीक्वेंस में, ये सीक्वेंस में नहीं है, तो पहले रखो माइनस का एक्स स्क्वायर और प्लस का टू, ठीक है। ये प्लस का था तो प्लस का टू और ये माइनस का एक्स स्क्वायर तो माइनस का एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब डिवाइड करेंगे तो देखो माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का टू, इसको डिवाइड किससे करेंगे, एक्स की power four minus five x plus six. अब देखो यहाँ एक्स की पावर फोर आपको पॉजिटिव चाहिए और यहाँ क्या है एक्स की पावर टू नेगेटिव, तो आपको ये तो पता है एक्स की पावर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स की पावर फोर तो आ जाएगा, लेकिन ये प्लस का तो प्लस का मल्टीप्लाई माइनस में होगा तो वैल्यू तो माइनस में आएगी, लेकिन हमें क्या चाहिए प्लस का एक्स की पावर फोर। तो यहाँ पर क्या करेंगे, अगर मैं माइनस का साइन लगा दूँ तो माइनस के एक्स स्क्वायर से जब माइनस के एक्स स्क्वायर में मल्टीप्लाई होगा तो आएगा एक्स की पावर फोर पॉजिटिव आंसर, और वही हमें चाहिए। तो एक्स की पावर फोर माइनस एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई टू में होगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का टू एक्स स्क्वायर। यहाँ एक्स स्क्वायर की कोई वैल्यू नहीं दे रखी तो माइनस का टू एक्स स्क्वायर अलग लिखेंगे। अब यहाँ किसका साइन लग जाएगा, ये प्लस का है तो माइनस का साइन और यहाँ प्लस का साइन, ये कैंसिल आउट, ठीक है। इसके बाद पहले एक्स स्क्वायर की वैल्यू लिखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर माइनस यह क्या है फाइव एक्स, फिर फाइव एक्स को फिर सिक्स। अब फिर देखेंगे इस चीज़ को, अब यहाँ पर टू एक्स स्क्वायर चाहिए और यहाँ एक्स स्क्वायर, तो टू से तो मल्टीप्लाई कर दूंगा तो टू एक्स स्क्वायर आ जाएगा, लेकिन प्लस में चाहिए, ये माइनस में। अगर मैं यहाँ साइन प्लस का लगाता हूँ तो प्लस और माइनस माइनस होंगे, वैल्यू आएगी माइनस का टू एक्स स्क्वायर। हमें माइनस में नहीं, हमें प्लस में चाहिए, तो यहाँ फिर साइन माइनस का लगेगा, तो माइनस से माइनस का माइनस से मल्टीप्लाई होगा तो टू एक्स स्क्वायर और माइनस के टू का मल्टीप्लाई प्लस के टू में होगा तो माइनस का आएगा फोर। यहाँ प्लस सॉरी यहाँ साइन होगा माइनस का और यहाँ साइन होगा प्लस का, ये कैंसिल आउट हो गया। अब देखो क्या बचेगा, माइनस का फाइव एक्स और सिक्स प्लस का और फोर प्लस का क्या हो जाएगा, प्लस का टेन, ठीक है। तो इस केस में क्वेश्चन क्या बचा आपको, क्वेश्चन क्या हो गया आपका, माइनस का एक्स स्क्वायर और माइनस का टू, और जो आपका रिमाइंडर है वो क्या बचा, माइनस का फाइव एक्स प्लस का टेन। इस केस में फिर देख लो, यहाँ देखो डिग्री क्या है इस केस में, डिग्री है वन और यहाँ पर जी एक्स की डिग्री क्या है टू, तो इसकी डिग्री रिमाइंडर की डिग्री डिवीज़र की डिग्री से क्या है, कम है कि नहीं है, और यही हमने डिवीज़न एल्गोरिथम में पढ़ा था, ठीक है। इस तरीके से आपके क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के तीनों पार्ट जो होते हैं वो होते हैं कंप्लीट। ओके, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब किया करो और बेल आइकन का बटन जो है प्रेस कर लो। कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ comment section में बताओ, लाइक करो, अपने फ्रेंड्स के साथ में मेरे चैनल को शेयर करो। हम इसी तरीके से बहुत अच्छी मेहनत करने वाले हैं और आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ। बस मेरे साथ मेहनत करते हुए चलिए, ठीक है। Thank you.